नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शवंगर्व और आप हैं गर्गर को चैल में आज में जो वीडियो लिखे हैं वो है regarding the salary ठीक है तो एरफोर्स में आफकेट जब आप commission officer बन जाते हैं तो आपको कितनी salary मिलती है और क्या-क्या हिसाब होता है बहुत सारे comments आ रहे थे बहुत सारे doubts आ रहे थे salary को लेके तो उसको clarify करते हैं सीधा सीधा ठीक है तो first thing is एरफोर्स में तीन branches होते हैं flying, tech and ground duty ठीक है तो यह तीनों मैंने लिखी है so that आपको clear रहे कि किसके कितनी salary होती है ठीक है, first thing is आप जब एरफोर्स में commission हो जाते हैं meritist में आपका नाम हो जाता है और आपकी training start होती है ठीक है, तो training में आपको 56,100 पर मंत का stipend मिलता है ठीक है, तो जब आपके training start होगी आपको training सही पैसे मिलने start हो जाएंगे clearly notification में भी लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ेंगे तो आपको दिख जाएगा screen पर ठीक है, तो यह हो गया आपका training के दौरा, लेकिन जब आप commission officer बन जाते हैं ठीक है, तब आपको कितना क्या हिसाम मिलता है, कैसे पैसे मिलता है, उन्हों बता रहता हो basic, तो basic आपको मिलती है, जैसी आप join करेंगे, ठीक है, तो 7th pay commission के हिसाब से basic आपकी होती है, 56,100, ठीक है, same for tech, same for down duty ठीक है, MSP, MSP होता है, military service pay, ठीक है, military service pay मिलता है 15,500, 15,500 for technical branch also, and 15,500 for technical branch, ground duty also, now DA, DA होता है, at around 20% of basic, ठीक है, तो जैसे जैसे आप, you know, grow करते रहेंगे, आपका increments होते रहेंगे, तो आपकी basic बढ़ती रहेंगे, ठीक है, level बढ़ता रहेगा, तो जितना ही basic होगा, 20%, तो इसका 20% निकल के आता है, इसका add around 20% निकल के आता है, 11,220, same रहेगा, tech के लिए, और यहां भी रहेगा, same, ठीक है, now, TPT plus DA, this is transportation allowance, ठीक है, transportation plus allowance DA मिलता है, ठीक है, यह आपका होता है, actually, 4032 in non-metro cities, ठीक है, किस city में है, किस city में आप posted हो, ठीक है, और अगर आप metro city में posted हो, जहाँ खर्चा जादा होगा, that's why, यह double हो जाता है, ठीक है, तो same है, 4032 या 8064, 4032 या 8064, ठीक है, now, यहां तक तो flying, technical और ground duty का same है, बट, अब बात आती है, जो flying वाले की salary जादा क्यों होती है, तो उनको मिलता है flying allowance हर मन्त, ठीक है, तो flying allowance उनको मिलता है 25,000 पर मन्त, ठीक है, आप इस पर depend नहीं करता कि आप, दो तरह के होते हैं, तीन तरह के होते हैं, फ्लाइ, fighter pilots जाते हैं, transportation pilots जाते हैं, helicopter जाते हैं, salary में, ठीक है, इसके अलावा, बहुत सारे other allowance, allowances होते हैं, notification में लिखा है, आप देखेंगे, field area allowance, test pilot, special force, etc, hill area, ठीक है, वो सब भी मिलते हैं, तो वो सब add हो जाते हैं, तो और आपको चीजें आपकी अलगलग salary मिलते हैं, for example, आप किसी field area में है, आपकी posting जमू कश्मीर में है, ठीक है, जहां पर field area जहां पर खतरा ज्यादा है, तो उसके हिसाब से आपको थोड़ा और allowance मिलता है, ठीक है, technical branch में technical allowance में मिलता है, ठीक है, ठीक है, और crown duty में भी different allowances होते हैं, ठीक है, तो यह तो थी basic details, ठीक है, salary की भारे में, यह आपको मिलता है, ठीक है, अब मैंको comment section में आप total करके बता दो, कि ground duty लगभग कितनी बैठेगी, apart from these allowances, इन सब को, और इस सब की, और flying की कितनी बैठेगी, ठीक है, I hope आपको doubts clear होएंगे, अगर आपको still को आपको प्लीज कमेंट सेक्षिन मेंशन कीजिए, अगर आप FK2 2020 की preparation कर रहे हैं, तो मैं पूरी वीडियो सीरीज बनाऊँगा, FK 2020 की, आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, मैं एक वीडियो बना चुका हूँ उसके बारे में, तिस इस शुवामकर, थांकियो सो म आपकोई ये टूराब आपकोईगा, FK 2019 की बनाच वीडियो बनाच प वीडियो कि तूराब आप कर दो को आपकोईगा, FK 2020 की बनाच बनाच बनाच, की चलवामकर, बनाच भ्राब हम्नाच, बनाच Mr.